परूप में जाना जाता है जिसे हम लोग 15 अगस स्वतंत्रा दिवस के रूप में जानते हैं 26 जनवरी गनतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं और 2nd October जो है वो मोहंदास करमचंद गांधी अर्थात महात्मा गांधी बाफू के याद में हम लोग मनाते हैं तो ये आज सुनहरा अवसर हम लोगों को प्राप्त हुआ है जब हम लोग गनतंत्र दिवस पर दो सब्द आप लोगों के साथ सेयर करने आए हैं तो सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूँ कि गनतंत्र का मतलब क्या होता है तो कि आप सभी लोग जानते होगे कि गन का मतलब होता है पूरी जनता और तंत्र मतलब होता है एक ऐसा सिस्टम जहां से किसी को रेगुलेट किया जा सके तो उसी को हम लोग बोलते हैं गनतंत्र ये हुआ साब्दिक अर्थ लेकिन एक्चुल में अगर बात करें तो ये गनतंत्र का तात्पर्ज क्या हुआ अर्थात जैसा कि हम लोगों ने पढ़ रखा है सुन रखा है कि गनतंत्र का मतलब ये होता है कि जिस देश का महा महीम जो है वो वनसानुगत ना होकर बलकि वहां उस रास्ट अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है बेसिकली उसे ही हम लोग गनतंत्र का नाम देते हैं और दूसरा सब्द है कि जब हमारा संविधान लागो हुआ था जैसा कि आप लोग जानते होगे कि 26 नॉंबर 1949 को हमारा संविधान आंसिक रूप से लागो हुआ और भारत की प्रिष्ट भूमी पर 26 जनवरी 1950 को पुन रूपेन हमारे संविधान लागो हो गये थे उस दिन से हम लोग 26 जनवरी को गंतंत्र दिवस के रूप में हर साल मना रहे है और इसकी ब्याख्या इसका जो प्रिष्ट भूमी है वो इतिहास में जुड़ा हुआ है जब आप लोगों को याद होगा 1929 का जो लाहर अधिवेशन था जिसमें पूर्ण स्वराज के बारे में चर्चा की गई थी और वो पूर्ण स्वराज आज के डिट में हम लोगों को देखने को मिल रहा है अब यहां यह बहुत अच्छा प्रस्ण उठता है जिसकी चर्चा करने के लिए मैं इनको बुलाया हूँ तो आज का वो जो विशे है जो प्रस्ण है वो प्रस्ण में दिव्यांसु से ही पूछना चाहूँगा कि आप बताएंगे कि स्वतंतरता के बारे में जो है आज के से वाल है एक से एक तरह से घह क्हाँ पने आप में बढ़ा डषण जिखरता सब्सक्रान जो ली जिए ता MRT कि आप मतलब यह नहीं कि आप मतलब कुछ भी कर रहा है तो तो उसमें समाज के परति आपका कोई दाइत्व नहीं है या आप सवतंतरता के कारण आप घमंड को निमंत्रन देतें यह भी मतलब नहीं है आप याद कीजिए सवतंतरता के लिए हमारे रास्टियन नायकों ने कितनी कुर्वानिया दिया है बिल्कुल इसमें तो कोई शक न करने के लिए या किसी आंदोलन के लिए किसी महा संग्राम में लोगोंने समोह में रूभानिय दी है लेकिन भारत में जो कुर्वानियत दी है हमारे रास्टिय नायोकों ने वो कहीं न कहीं और सब जगह से अलग है तो कि यहाँ पर आप याद करेंगा 1919 में जो जालिया वाला बाग हत्या कांड हुआ था उसमें जेनरल डायर ने कितनी बेरहमी से लोगों पर गोलिया चलाई थी और मुझे याद है कि जो जालिया वाला बाग हत्या कांड जो स्थल है वहाँ से लगभग 12 मील की दूरी पर है भगत सिंग का घर और उसमें भगत सिंग 12 वर्ष के थे भगत सिंग उतनी दूर से वहाँ आये थे और उन्होंने वहाँ की मिट्टी ली और वो लेकर चलेगा और ये कहीं न कहीं बहुत बड़ा टर्न पॉइंट था इनके लिए भगत सिंग के लिए वहाँ से वह बहुत मतलब उनमें एक अलग सी उड़ जा आई एक वक्ता मुझे याद आ रही है 1857 के बाद जब जो ये जफर थे बहादूर सा जफर उनको गिरफतार करके ले जाया जा रहा था उससे में एक अंग्रेज ऑफिसर थे उन्हें उर्दू से बड़ा लगाव था वो उर्दू में शाहिरी वाईरी करने लगे थे कि जब जफर साहब को यहांसे लेकर जा रहे थे उन्होंने जफर साहब को बड़े ही साहirana अंदाज में ख़ा । तो दमदमा उस समेश हिंस्तानी फॉझद यजयार का जगए इसलिए उन्होंने ने ऐसका था ता दमदमे में Cup नहीं sub अधे। को जानकी ऐजफर ठंडी हुई समसीर हिंदुस्तान की तो बहादूर साह जफर खुच सायर थे उन्होंने कहा कि गाजियों में बू रहेगी जब तलक इमान की तक लंदन तक चलेगी एग हिंदुस्तान की क्या वात है क्या बात है बहुत अच्छा और ठीक उसी समय उसके 21 सा के बाद एक बार यह इस इंडिया कंपनी का लंदन में फैलिस्टेशन समारोह चल रहा था वहां पर उधम सिंग ने जाकर सामने से जेनरल डायर को गोली मारी थी तो उस समय यह जो जफर सहाब थे इनका जो वादा था जो बिटिस हुकूमत के परती बिटिस हुकमरानों को उस अहंकारी ओफिसर से जो इन्होंने वादा किया था वो तब जाकर पूरा हुआ था तो इस तरह से आप देखेंगे कि कि इतनी ही कुरवानिया दिया तब जाकर आज हम आजाद हुए हैं और अगर आज की प्रासंगिकता हम देखें तो कहीं न कहीं मुझे लगता ऐसा कि उस समय अंग्रेज हम पर राज कर रहे थे और आज की समय में हमारे अपने ही हम पर राज कर रहे हैं इसने आप क्या कहना चाहेंगे बिल्कुल सही फरमाया आपने और बहुत ही अच्छा लगा वो जफर का जो बहादूर सा जफर मुगलवन्स के जो अंतिम सासक के रूप में जाने जाते हैं सभी विदैर्थी सभी लोग जान रहे होंगे बहुत अच्छा वाक्यांस था वो बहुत अच्छा लगा सुनने में और ऐसे भी एपीजे अब्दुलकलाम के सब्दों में कहा गया है कि यदि देश भरस्टा चार मुक्त होता है तो उसमें जो सुन्दर मस्तिस को होता है वो एक अच्छा मस्तिस की एक रास्ट का निर्म और कहा जाता है कि वो राष्ट निर्माता के रूप में तीन लोगों को बहुत प्रमुक्स रे दिया जाता है, माता, पिता और गुरु और आज की प्रसंगिक्ता ये है कि जो हम लोगों ने गंतंत्र दिवस पर स्वतंदरता सब्द को इसलिए चुना, क्योंकि आज की जो व लोगों ने कितनी कुर्बानिया दी है, आपके उस morality को मानावता के सिध्धान्त को समझना है, अगर आपने इतिहास के रूप रेखा को देखा होगा, तो उसमें असपस रूप से आप लोगों को ग्यान का भंडार देखने को मिलता है, असोका दग्रेट जो थे, वो पूर परनाली, morality यानि नातिकता के अधार पर था, उसकी पिष्ट भूमी पर खड़ा था, और इसलिए वो असोक, असोक महान कहलाए, मुझे लगता है कि आज भी बहुत सारे चीजों की अवशकता है, जो हमारे समाज में होने चाहिए, एक और चीज़ से मैं यहां कहना कि स्वतंतरता का मतलब कई लोग यह समझने कि स्वतंतरता का मतलब हम कुछ भी करते जाएं, समाज की चिंता ना करें, जो मन में हो वो करते ने, तो इसका स्वतंतरता का मतलब यह नहीं है कि आप समाज की बारे में बिलकुल भी ना सोचे, वो कुछ हद तक सही है कि कुछ करने से पहले हम बहुत सोचते हैं कि हम ये कर रहैं क्या कहेंगे लोग इस तरह की बाते मμέन में आती हैं उससे आपको ऊपर उठा लेकिन उससे ऊपर उठने केóm мама आपको घमंड कोनी मंत्रा नहीं देना है घमंड बिल्कुल नहीं आना चाहिए कि मैं ये कर सकता हूँ और मैं ही करूँगा ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए आप याद किजे उन अंग्रेजों को जिनका कभी सूरज नहीं ढूपता था जन्होंने हम पर दो साल राज किया, 200 वर्स राज किया, sorry माफी चाहूँगा, 200 वर्स राज किया हम पर और आज उनके वाइसराय के कपड़े हिंदुस्तान के बैंड बाजे वाले इस्तिमाल मेला है, आप देखते होंगे, रेड कलर के कपड़े होते हैं, तो इसलिए घमंड क आज मतलब ऐसा कहा गया है कि सांती और युद्ध दोनों ही अनेक बुराईयों को जन्न देते हैं, और अंग्रेज जब भारत आये थे, उससे में मुगल अत्यंत सांत हो चुके थे, उन्हें कोई डर ही ने था, वो सोच रहे थे, चंपूर्ण भारत में रही है, जो है हम ही हम ही इसके निर्माता है, हम ही इसके भविष्य है, सब कुछ हम ही है, और भारती अभी उससे में अत्यंत सांत हो चुके थे, अंग्रेजों ने इस बात का फाइदा उठाया और धीरे-धीरे, वो हमें अपने मुटीम कस्ते चले गए, आज का भी दोर अगर आप देखें, तो उससे बहुत अलग नहीं है, उससे में अंग्रेज हम पर राज कर रहे थे और आज हमारे अपने ही हम पर राज कर रहे हैं, और हमारे अपने में मतलब आप समझी रहे हैं, हमारे प्रतिनी धीग, एक बार, एक वक्ता मुझे याद आ रही है, एक बार, एक सहीद की कि यानि कीमत लुटा दी है वी रों की विद्वाओं को तुमने 10-10 लख रुपे दिये हैँ वीरों की विद्वाओं को, मैं 20 लाइज देता हूं तुम किसमत के हिट्टों को, अगर हिमत है तो मद्रि भेज़ा लटने अपने बेटों को क्या बात है बहुत अच्छा संदर लड़ने तो किसान का बेटा जाता है बाप खेत में हल चलाता है बेटा वहां बंदूक उठाता है और ये दिल्ली में बैठके समझाता करते हैं तो कहीं न कहीं ये भी आज की डेट में मतलब अगर देखें समाज का सरवांगीन विकास की और अ कहीं न कहीं हमारे प्रतिम्यूधियों की काहीं है और अधिये दूस्तों और हम लोग जानते हैं कि ये गंतंत्र दिवस जो है बड़ी हर्स और उलास के साथ मनाये जा रहा है और चुकि आज के दीन में जो पूरे विश्व पटल पर जिस तरह से आप लोग जान पा रहे हो कि जो कोरोना वाइरस है महमारी के रूप में उबरा है और ये दो-तीन साल से प्रिशान करकी रखा है तो हम लोगों को इसके साथ लड़ना होगा इसके साथ संगर्ष करना होगा और अपनी वीर भूमी पर अपने इतिहास को याद करते हुए हम लोगों को भी एक इतिहास बनाने होंगे और कहा जाता है कि देश के वीर जबानों की होली याद है क्या क्या हुआ था हमें सब के साथ सब का हिसाब है स्वतंत्रता मिली थी मुश्किल से गंतंत्र है हमारा अधिकार जिसका जबाब है अर्थात हम लोगों को गंतंत्र के साथ आगे बढ़ना है और ये ह तो दोस्तों और आप कुछ कहना चाहेंगे अंत्व यहीं आपके मतलब जो भी इद्यारती देख रहे होंगे उनसे ही कहना चाहूंगा कि अगर आप सपना देखते हैं उसके लिए आपको खुझ से महनत करना होगा ना कि यह किसमत ऐसे है प्रिष्थितिया नुकूल नहीं है आप अगर सपना देखे हैं तो उसको जाग के महनत करके आपको पाना होगा अगर इसी तरह से हमारे रास्ट्रिये नायक करते उन्होंने जो सपना देखा था आजादी का सपना देखा था वो भी अगर चुप चाप बैठे रह जाते तो याद कीजे मतलब आप सोचिए कि क्या अगर आज हम आजाद होते इसलिए अगर आप सपना देखते हैं तो उसके के छोटे छोटे बातों को लेकर अब तक के लिए जय हिन जय भारत